सभी विद्यार्थियों को मेरे चैनल में स्वागत है। आज हम लोग सीखेंगे रिकरिंग बार क्वेश्चन यानी पुनरावृत्त। विद्यार्थी ध्यान देंगे, पहला नंबर क्वेश्चन, 20 को अगर 6 से डिवाइड करेंगे विद्यार्थी तो इसका जो मान आएगा थ्री दशमलव three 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 dot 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 आते रहेगा। तो इस थ्री को रोकने के लिए विद्यार्थी हम रेकरिंग का प्रयोग करेंगे। रेकरिंग अगर हम थ्री के ऊपर रखेंगे तो ये थ्री है जो रुक जाएगा। जैसे थ्री दशमलव ये तीन है जो लगातार आ रहा है तो तीन के ऊपर रेकरिंग दे देंगे विद्यार्थी तो ये तीन है जो रुक जाएगा। यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा विद्यार्थी। दूसरा नंबर क्वेश्चन है विद्यार्थी, एक को अगर हम ग्यारह से भाग देते हैं विद्यार्थी, ध्यान देंगे अगर भाग देने नहीं आता तो हम आपको समझा देते हैं। एक को अगर ग्यारह से भाग देंगे तो पहले दशमलव देंगे तो यहाँ पर जीरो आएगा, फिर भी डिवाइड नहीं लगेगा विद्यार्थी तो यहाँ जीरो लगाएंगे तो यहाँ एक जीरो और आएगा, तो ग्यारह नमा कितना होगा विद्यार्थी, निन्यानवे होगा, यहाँ घट के एक आएगा, दशमलव के कारण एक जीरो यहाँ पर आ जाएगा, फिर जीरो देंगे तो एक जीरो और आएगा, फिर आएगा विद्यार्थी ग्यारह नमा निन्यानवे। तो आप देख रहे हैं कि बार बार दशमलव के बाद जीरो नाइन जीरो नाइन आ रहा, तो इस जीरो नाइन के रोकने के लिए विद्यार्थी हम रेकरिंग का प्रयोग करेंगे, तो यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। यानी एक बटे ग्यारह का जो फाइनल आंसर होगा विद्यार्थी जीरो दशमलव जीरो नाइन पे पावर रेकरिंग। अगला नंबर क्वेश्चन को ध्यान से समझेंगे। जीरो दशमलव four seven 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 continue आ रहा है, तो सेवन को हमको क्या करना है विद्यार्थी, रोकना है, तो सेवन के ऊपर सिर्फ रेकरिंग देंगे। जो संख्या लगातार आ रहा है उसको रोक-, रोकने के लिए उसी के ऊपर हम लोग रेकरिंग का प्रयोग करेंगे, यानी बार का प्रयोग करेंगे। अब इस क्वेश्चन को सोल्व करेंगे तो आप ध्यान से समझेंगे, बहुत अच्छा तरीका से हम आपको समझाने वाले हैं। फोर सेवन फोर सेवन है, कितनी संख्या पे रेकरिंग है विद्यार्थी, एक संख्या पे रेकरिंग है तो नीचे एक नाइन होगा। फिर से समझेंगे, फोर सेवन को हम लोग ले लेते हैं, रेकरिंग को हमको विद्यार्थी यहाँ से हटाना, अगर रेकरिंग को विद्यार्थी हटाएंगे तो दशमलव अपने आप हट जाएगा यहाँ से। तो रेकरिंग को अगर हटाते हैं तो दशमलव अपने आप हट जाता है, तो फोर सेवन यहाँ पे आ जाएगा। ध्यान देंगे रेकरिंग कितने संख्या के ऊपर है, तो एक संख्या के ऊपर रेकरिंग है तो नीचे एक नाइन आएगा। रेकरिंग कितने संख्या पर नहीं है तो नाइन के साथ एक जीरो आएगा, क्योंकि रेकरिंग एक संख्या पर है और एक संख्या पर रेकरिंग नहीं है, तो जितने संख्या पर रेकरिंग नहीं रहेगा नाइन के साथ उतना ही जीरो आएगा। अगला नंबर में ध्यान देंगे विद्यार्थी कि कितने अंक में रेकरिंग नहीं है, तो एक अंक में रेकरिंग नहीं है विद्यार्थी, वह अंक कितना है, चार है, वह चार को माइनस कर देंगे विद्यार्थी। फिर से समझेंगे, ये थोड़ा सा टफ है इसीलिए एक बार और मैं समझाऊंगा। रेकरिंग को आपको हटाना है तो दशमलव अपने आप हट जाएगा, फोर्टी सेवन आ जाएगा।
एक संख्या पर रिकरिंग है तो नीचे एक नाइन आएगा, एक संख्या पर रिकरिंग नहीं है तो नाइन के साथ एक जीरो आ जाएगा। जिस संख्या पर रिकरिंग नहीं है उस संख्या को पूरे संख्या में हमको माइनस कर लेना है, तो चार पर रिकरिंग नहीं है तो चार को माइनस कर लेंगे। तो इसका आंसर होगा विद्यार्थी फोर्टी थ्री बटे नाइन जीरो, इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। अगला नंबर क्वेश्चन को विद्यार्थी ध्यान से समझेंगे। अठारह दशमलव four eight four eight continue आ रहा है विद्यार्थी, तो हम फोर एट पर ऊपर रिकरिंग देंगे क्योंकि four eight four eight continue आ रहा, फोर एट को रुकना है। अब हम आगे समझेंगे, फोर एट को अगर हम रिकरिंग हटाना चाहेंगे तो फोर एट से अगर रिकरिंग हटाएंगे विद्यार्थी तो दोनों संख्या पर रिकरिंग है तो नीचे कितना नाइन होगा, दो नाइन होगा। अब विद्यार्थी ध्यान देंगे, दोनों मान तीन से कटता है तो तीन से काटेंगे तो तैंतीस होगा, ऊपर तीन से काटेंगे तो सोलह होगा। तो इसका फाइनल आंसर होगा विद्यार्थी अठारह सही सोलह बटे तैंतीस। लेकिन कभी-कभी कोई क्वेश्चन में विद्यार्थी आपका जो मान दिया हुआ रहता है उस सही में नहीं रहता, तो हमको इसको तोड़ना पड़ता है, तो उसमें ज़्यादा समय लगता है, यानी भिन्न में देता है, फ्रैक्शन में देता है, तो हम उसको डायरेक्ट सोल्व कर सकते हैं। सही में अगर दिया हुआ आंसर तो इस तरीके से हम क्वेश्चन को सोल्व करेंगे, लेकिन क्वेश्चन का जो मान है सही में नहीं दिया हुआ है तो उसको हम लोग दूसरे तरीके से सोल्व करेंगे। कैसे, अठारह अड़तालीस को हम डायरेक्ट ले लेंगे, अठारह और अड़तालीस को हम लोग डायरेक्ट ले लेंगे विद्यार्थी। दशमलव के बाद हमको देखना है कि दशमलव के बाद वाला ही मान को हमको नीचे रखना है, दशमलव के बाद वाला ही मान को नीचे रखना है। तो दशमलव के बाद दो संख्या पर रिकरिंग है तो नीचे दो नाइन आएगा विद्यार्थी। आप ध्यान देना है पूरे संख्या में किसको घटाना है, जिस संख्या पर रिकरिंग नहीं है, यानी अठारह को क्या करना है, हमको घटा देना है। तो इसका जो मान होगा विद्यार्थी आप ध्यान से समझेंगे, वो वन एट, ये अठारह में से अठारह अड़तालीस में से अठारह घटाएंगे तो आठ आठ घट जाएगा, जीरो होगा, चार से एक जाएगा तीन होगा, यानी अठारह सौ तीस बटे निन्यानवे होगा। विद्यार्थी दोनों मान तीन से कटेगा तो ये तैंतीस हो जाएगा, तीन से कटेंगे तो छः सौ दस होगा। इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर यही होगा विद्यार्थी छः सौ बत छः सौ दस बटे तैंतीस। अगला नंबर क्वेश्चन वन दशमलव टू सेवन है, तो वन दशमलव टू सेवन को अगर डायरेक्ट आपको आंसर ज्ञात करना है, अगर क्वेश्चन सही में नहीं दिया हुआ हो तो क्या करेंगे, एक सौ सत्ताईस लिख लेंगे। एक सौ सत्ताईस लिखने के बाद ध्यान देंगे जिस पर एक रिंग नहीं है उसको घटा देंगे। रेक दशमलव के बाद ध्यान देंगे कितने संख्या पर एक रिंग है, तो दो संख्या पर एक रिंग है तो नीचे दो नाइन आएगा। अब इसका फाइनल आंसर होगा विद्यार्थी एक सौ छब्बीस बटे निन्यानवे। अगर ऊपर और नीचे दोनों संख्या किसी संख्या से कटता है तो काट देंगे, नौ से कटता है तो ग्यारह नंबर निन्यानवे हो जाएगा, नौ से काट देंगे नौ एकम नौ, नौ चौ छत्तीस, इसका फाइनल आंसर हो जाएगा विद्यार्थी कितना, चौदह बटे ग्यारह। अगला नंबर क्वेश्चन को ध्यान से समझेंगे। अगर सही में आंसर नहीं देना है, डायरेक्ट आंसर देना है तो आप लिख लेंगे चौबीस और पैंतीस।
अब आपको ध्यान देना है चौबीस पैंतीस पूरा को आपको लिख लेना है। कितने संख्या पर एक रिंग है विद्यार्थी? दो संख्या पर, तो नीचे दो नाइन होगा। कितने संख्या पर एक रिंग नहीं है, दशमलव के पहले ही देखना है, तो एक संख्या पर एक रिंग नहीं है तो एक नाइन देंगे। पूरे में क्या घटाना है विद्यार्थी? जितने संख्या पर एक रिंग नहीं है पूरे को घटा देना है, यानी चौबीस को। अब घटाने के बाद जो आपका मान आएगा विद्यार्थी चौबीस ग्यारह आ जाएगा और नीचे नाइन नाइन जीरो। यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा विद्यार्थी। अगर आपको जवाब सही में देना है तो आप यहीं से सोच लीजिए, अगर सही में देना है तो ये दो को आप बाहर निकाल दीजिए, चार सौ पैंतीस आप निकाल लीजिए। चार सौ पैंतीस दो संख्या पर एक रिंग है तो नीचे दो नाइन होगा, एक संख्या पर एक रिंग नहीं है तो एक जीरो आप कर लेंगे। दो संख्या पर एक रिंग है तो दो नाइन और एक संख्या पर एक रिंग नहीं है तो नाइन के साथ एक जीरो, और जिस संख्या पर एक रिंग नहीं है उस संख्या को आप क्या कर लेंगे, घटा लेंगे, तो आपका मान होगा दो सही विद्यार्थी चार सौ इकतीस बटे नौ सौ नब्बे। यही इस क्वेश्चन का आंसर होगा। अगर सही में दिया हुआ होगा रहेगा विद्यार्थी तो ये आपका आंसर होगा, अगर बटे में दिया हुआ हो रहेगा तो आपका चौबीस सौ ग्यारह बटे नौ सौ नब्बे होगा। इसको तोड़ेंगे तो इसका मान यही आएगा। अगला नंबर क्वेश्चन को विद्यार्थी ध्यान से समझेंगे। इन दोनों को जोड़ना है तो जोड़ना बहुत आसान है। जीरो दशमलव six three six three six three बार बार रिपीट हुआ होगा क्योंकि रेकरिंग का चिन्ह दिया हुआ है। उसके बाद ध्यान देंगे जीरो दशमलव three seven three seven three seven दोनों को क्या करना है विद्यार्थी, जोड़ना है, क्योंकि रेकरिंग का मतलब है कंटिन्यू लगातार आते गया है। अब दोनों को जब जोड़ेंगे विद्यार्थी आसानी तरीके से तो आपका जो मान आएगा वो वन दशमलव zero one zero one double zero इस टाइप से आता रहेगा विद्यार्थी। तो इस क्वेश्चन का जो फाइनल आंसर होगा विद्यार्थी वन दशमलव zero one zero one continue आया है तो जीरो वन के ऊपर एक रिंग दे देंगे, यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। यानी वन दशमलव zero one zero one continue आते गया है, अगर और हम आगे जोड़ते तो zero one zero one zero one आता, इसीलिए इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा वन दशमलव जीरो वन जीरो वन आ रहा तो जीरो वन के ऊपर रेकरिंग दे देंगे। अगला नंबर क्वेश्चन को विद्यार्थी ध्यान से समझेंगे। ये क्वेश्चन है जीरो दशमलव six three six three six three विद्यार्थी कंटिन्यू आएगा, उसी प्रकार जीरो दशमलव three seven three seven three seven continue आएगा, उसी प्रकार जीरो दशमलव eight zero eight zero eight zero विद्यार्थी आपके सामने कंटिन्यू आएगा। विद्यार्थी सभी को हम लोग नॉर्मल तरीके से अगर हम लोग जोड़ेंगे तो इसका मान आएगा वन दशमलव eight one eight one eight zero आएगा विद्यार्थी। अब इसका हम लोग फाइनल आंसर देंगे तो वन दशमलव eight one eight one continue आ रहा तो एट वन के ऊपर एक रिंग देंगे, यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा विद्यार्थी। अगला नंबर क्वेश्चन को विद्यार्थी ध्यान से समझेंगे।
ये भी जोड़ है, इसको भी जोड़ना है, तो जीरो दशमलव थ्री फोर सिक्स सेवन के ऊपर एक रिंग है तो सिक्स सेवन को कंटिन्यू लिखते चले जाएंगे, कम से कम तीन बार रिपीट कीजिएगा। दो डिजिट का होगा तो तीन बार, अगर एक डिजिट का होगा तो कम से कम छः बार रिपीट करना है विद्यार्थी। अगला नंबर में है जीरो दशमलव one three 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 आप रिपीट करेंगे और दोनों को क्या कर लेंगे, जोड़ लेंगे। विद्यार्थी अगर हम लोग दोनों को जोड़ेंगे तो जीरो दशमलव four eight zero one zero one zero zero आपका मान आएगा। अब इसका आंसर देना है विद्यार्थी, तो जीरो दशमलव four eight zero one zero one continue आया है, इसीलिए जीरो वन के ऊपर एक रिंग देंगे, यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। अगला नंबर विद्यार्थी ध्यान से समझेंगे, क्वेश्चन नंबर दस, ये भी जोड़ है विद्यार्थी, तो जीरो दशमलव zero two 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 two, क्योंकि टू है जो विद्यार्थी टू के ऊपर एक रिंग है तो टू को कम से कम छः बार लिख लेंगे। उसी प्रकार पाँच दशमलव जीरो जीरो थ्री पर ऊपर एक रिंग है तो थ्री को भी हम लोग दो के बराबर लिख लेते हैं। उसी प्रकार जीरो दशमलव टू के ऊपर एक रिंग है तो पूरा टू के हम लोग सात कर लेते हैं। अब विद्यार्थी जोड़ है तो जोड़ देंगे। अगर पूरे मान को विद्यार्थी अगर हम लोग आसानी तरीके से जोड़ते हैं तो इसका जो मान आता है पाँच दशमलव two four seven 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 आता है विद्यार्थी। अब इसका फाइनल आंसर देना है विद्यार्थी, तो पाँच दशमलव टू फोर सेवन कंटिन्यू आया है तो सेवन के ऊपर एक रिंग दे देंगे, तो यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा विद्यार्थी। अगला नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हम लोग ग्यारह को देखेंगे ध्यानपूर्वक। ग्यारह नंबर में विद्यार्थी जोड़ भी है और घटाव भी है, उस क्वेश्चन को हम लोग अच्छा से समझेंगे। ये दोनों को जोड़ना है, इसको घटाना है, इन दोनों को जोड़ना है, इसको घटाना है। तो कैसे जोड़ेंगे, थ्री दशमलव three six three six three six, क्योंकि थ्री सिक्स के ऊपर एक रिंग है। अब इसको भी जोड़ना है, वन दशमलव three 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 three, ये दोनों को जोड़ना है, इसको घटाना है विद्यार्थी, यानी दो दशमलव जीरो पाँच जीरो पाँच जीरो पाँच को घटाना है। इन दोनों को जोड़ना है, इसको घटाना है, हम लोग जोड़ के घटा लेंगे विद्यार्थी, तो इसका मान होगा दो दशमलव six four six four six four, continue आते रहेगा विद्यार्थी। अब इसका फाइनल आंसर देना है तो दो दशमलव six four six four continue आ रहा है, इसीलिए सिक्स फोर के ऊपर एक रिंग देंगे, यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। अगला नंबर क्वेश्चन को ध्यान से समझेंगे विद्यार्थी, जीरो दशमलव जीरो थ्री सेवन के ऊपर एक रिंग है, इसका मतलब अगर एक रिंग हटाएंगे तो सैंतीस के नीचे नौ सौ निन्यानवे आएगा, सैंतीस के नीचे नौ सौ निन्यानवे आएगा, क्योंकि तीन संख्या के ऊपर एक रिंग है इसीलिए नीचे तीन नाइन आएगा। ये क्यूब रूट में है विद्यार्थी, तो इसको तोड़ेंगे तो एक बटे थ्री होगा, सैंतीस से कट जाएगा सत्ताईस बार में विद्यार्थी, तो एक बटे सत्ताईस के ऊपर एक बटे थ्री होगा। एक बटे सत्ताईस को लिखेंगे, एक बटे तीन का क्यूब लिखेंगे और एक बटे क्यूब मल्टीप्लाई कर देंगे, तो विद्यार्थी इसका जो फाइनल आंसर होगा एक बटे थ्री ही इसका फाइनल आंसर होगा।
अगला नंबर क्वेश्चन को विद्यार्थी ध्यान से समझेंगे, इन दोनों को जोड़ेंगे तो जीरो दशमलव थ्री थ्री होगा, जीरो दशमलव थ्री थ्री पर एक रिंग होगा, गुना नाइन करेंगे तो तैंतीस बटे निन्यानवे हो जाएगा विद्यार्थी, क्योंकि दो संख्या पर एक रिंग है तो नीचे डबल नाइन होगा। और गुना नाइन करेंगे, नाइन से निन्यानवे को काट देंगे विद्यार्थी तो ग्यारह बार में, और ग्यारह से तैंतीस को काट देंगे तीन बार में, तो इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा विद्यार्थी थ्री। अगला नंबर क्वेश्चन को विद्यार्थी आसानी तरीके से समझेंगे, ये प्लस में ही माइनस में, इसका मतलब हमको क्या करना है, घटा देना है। हम आसानी तरीके से क्या करेंगे, घटा देंगे। ये सत्रह में से नौ जाएगा विद्यार्थी तो ये आपका आठ आ जाएगा, ये बच गया सात, सात में से दो जाए, सात में से पाँच जाएगा तो दो बचेगा, और तीन में से दो जाएगा तो एक। एक रेकरिंग, रेकरिंग में था विद्यार्थी तो इसको रेकरिंग में रहने देंगे, अतः इसका फाइनल आंसर होगा वन दशमलव टू एट के ऊपर रेकरिंग। यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। अगला नंबर विद्यार्थी पंद्रह नंबर क्वेश्चन को ध्यान से समझेंगे। पंद्रह नंबर क्वेश्चन में वन टू है, एक संख्या पर एक रिंग है विद्यार्थी तो नीचे एक नाइन होगा, इसमें क्या घटा देंगे विद्यार्थी, एक घटा देंगे। अगला नंबर में विद्यार्थी ध्यान देंगे जीरो थ्री है तो रेकरिंग को हटाएंगे तो थ्री होगा और नीचे डबल लाइन होगा क्योंकि दो संख्या के ऊपर एक रिंग है। अब ये इसका मान हो गया विद्यार्थी ग्यारह, ग्यारह नमा होता है विद्यार्थी निन्यानवे, तीन तिया होता है विद्यार्थी नौ, एक बटे सत्ताईस इसका मान आएगा। अगर एक बटे सत्ताईस आंसर में है तो ये आंसर सही होगा, अगर नहीं ऑप्शन में होगा विद्यार्थी तो सत्ताईस को एक से आप डिवाइड कीजिएगा। सत्ताईस को अगर आप एक से डिवाइड करते हैं तो जो इसका जो मान होता है विद्यार्थी जीरो दशमलव, इसका जो मान होगा आपको डिवाइड करके देखना पड़ेगा, इसका मान कितना होगा, जीरो दशमलव जीरो थ्री सेवन। जब हम डिवाइड करेंगे जीरो दशमलव जीरो थ्री सेवन फिर जीरो थ्री सेवन आएगा विद्यार्थी। जब इसको हम लोग को डिवाइड करेंगे, एक को डिवाइड करेंगे सत्ताईस से तो जीरो दशमलव zero three seven zero three seven आएगा, बार बार रिपीट होगा, इसीलिए इसका आंसर होगा जीरो दशमलव जीरो थ्री सेवन के ऊपर रिकरिंग। यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। अगला नंबर क्वेश्चन को विद्यार्थी ध्यान से समझेंगे। किसी संख्या के फर्स्ट दशमलव से पहले वाली संख्या के ऊपर रिकरिंग हो, दशमलव से पहले वाली संख्या के ऊपर रिकरिंग हो, तो दशमलव से पहले वाली संख्या पर अगर रिकरिंग रहेगा तो सभी संख्या पर विद्यार्थी रिकरिंग रहेगा। अब इस क्वेश्चन को सोल्व कैसे करेंगे, ये रिकरिंग का मतलब है विद्यार्थी माइनस में है, ये माइनस तेरह है, माइनस उन्नीस है, माइनस ट्वेंटी नाइन है, लेकिन दशमलव के बाद वाला अंक विद्यार्थी प्लस में है, ये प्लस में है, दशमलव के बाद वाला जो मान है वो प्लस में है, लेकिन जिसके ऊपर रिकरिंग है विद्यार्थी वो माइनस में है। अब इसको हमको जोड़ना है तो माइनस तेरह, माइनस उन्नीस, माइनस ट्वेंटी नाइन को हमको जोड़ लेना है, तो इसका मान आएगा विद्यार्थी माइनस सिक्सटी वन। अब उसके बाद किसको जोड़ना है, Zero point four three, zero point four eight, zero point six eight को विद्यार्थी अगर हम लोग जोड़ेंगे तो वन दशमलव फाइव नाइन आएगा। अब इसका फाइनल आंसर देना है विद्यार्थी, तो माइनस इकसठ से प्लस इकसठ को अगर जोड़ेंगे तो माइनस साठ आएगा, तो माइनस साठ को लिखेंगे, साठ के ऊपर एक रिंग दशमलव फाइव नाइन फाइव नाइन, यही इस क्वेश्चन का आंसर होगा विद्यार्थी। अगला नंबर क्वेश्चन को ध्यान से समझेंगे। ये माइनस में है और ये भी माइनस में है, लेकिन माइनस माइनस क्या हो जा रहा, प्लस हो रहा है, ये माइनस और ये भी माइनस, तो माइनस माइनस क्या हो जा रहा, प्लस। इसका मतलब तेईस में से बारह को हमको जोड़ना है, ये माइनस तेईस में से बारह को जोड़ेंगे विद्यार्थी तो माइनस ग्यारह आएगा। अब इन दोनों मान को अगर हम लोग जोड़ देंगे तो वन दशमलव फोर थ्री आता है। अब बताइए माइनस ग्यारह से प्लस एक को जोड़ेंगे तो माइनस दस आएगा, माइनस दस के मतलब दस पे पावर एक रिंग दशमलव फोर थ्री है, तो फोर थ्री इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। सबसे लास्ट क्वेश्चन विद्यार्थी अच्छा से समझेंगे, ध्यान देंगे। इन दोनों को क्या करेंगे, हमको जोड़ना है क्योंकि माइनस दो माइनस तीन माइनस पाँच होगा। इन दोनों को भी जोड़ेंगे, जब इन दोनों को जोड़ेंगे तो वन दशमलव फाइव थ्री होगा। अब माइनस पाँच प्लस वन को जोड़ेंगे विद्यार्थी तो माइनस चार होगा, और माइनस चार को लिखेंगे चार पे पावर एक रिंग दशमलव फाइव थ्री। यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। उम्मीद है सभी विद्यार्थियों को समझ में आया होगा। धन्यवाद।